Hello everyone, welcome to Gyan ka Basta. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एमएससी First Semester के जूलॉजी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर की, जिसका टॉपिक है साइटोजेनेटिक्स Classical and Molecular. तो अगर आपके पेपर का टॉपिक साइटोजेनेटिक्स है तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इससे हमें पता चलता है कि जो जूलॉजी का ये जो क्वेश्चन पेपर है इसमें किस तरह के पेपर का पैटर्न चल रहा है, साथ ही किस टॉपिक का कितना ज़्यादा वेटेज है, किस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन दिए जा रहे हैं एग्ज़ाम में। और बहुत बार तो ऐसा होता है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से ही एज it is तीन चार क्वेश्चन आगामी परीक्षाओं में रिपीट कर दिए जाते हैं और हमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से अगर हम पुराने क्वेश्चन पेपर को तैयार करके जाते हैं तो इससे हमारी तैयारी और भी ज़्यादा बूस्टअप होती है और हमारे मार्क्स और भी ज़्यादा इंक्रीज़ होते हैं। तो आइए बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं आपके सामने एमएससी First Semester का क्वेश्चन पेपर दिखाया गया है, जो कि जूलॉजी सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर है। ये जूलॉजी का फोर्थ पेपर है, ये First Semester का क्वेश्चन पेपर है जो कि सेशन 2022 का है। इस पेपर का जो टाइम ड्यूरेशन दिया गया है यानी कि समय अवधि वो दो घंटे की है। इसका पूर्णांक है पचहत्तर, जो कि आपकी यूनिवर्सिटी और पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग अलग-अलग हो सकता है, वेरी कर सकता है। बट अगर आपके पेपर का टॉपिक साइटोजेनेटिक्स है तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो आइए देखते हैं। किसी भी पेपर को सॉल्व करने से पहले उसमें दिए गए इंस्ट्रक्शन निर्देश को हमें ज़रूर से ध्यानपूर्वक पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि इसी के बेस पे हमें क्वेश्चन को रिप्लाई करना होता है। Attempt question from all sections as directed, जो भी हमें निर्देश दिया गया है उसी के अकॉर्डिंग हमें पेपर को सॉल्व करना है। The candidates are required to answer only in serial order. If there are many parts of a question, answer them in continuation. तो यहाँ पे इस पेपर को एक सीरियल ऑर्डर में सॉल्व करने के लिए कहा गया है। ये पेपर जो है कई पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो आइए देखते हैं पेपर में दिए गए इन पार्ट्स को। फर्स्ट पार्ट दिया गया है सेक्शन ए। सेक्शन ए जो कि वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी कर रहा है। सेक्शन ए के रिगार्डिंग भी हमें कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। Answer any three parts of question number one in about fifty words each. तो यहाँ पे हमें केवल तीन प्रश्नों को रिप्लाई करना है, पर यहाँ पे जो हमारा आंसर होना चाहिए वो पचास शब्दों में पूरा होना चाहिए। एक क्वेश्चन को अगर आप रिप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पे थ्री मार्क्स प्रोवाइड किया जाएगा। तो आइए देखते हैं सेक्शन ए में दिए गए इन क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन ए है जिस पे हमें शॉर्ट नोट्स लिखना है किन्हीं तीन पर। रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी, रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी के बारे में बताना है। Next B, chromosome painting, chromosome painting क्या होती है। सी है sex influenced characters and D genomic imprinting, E eugenics. तो इस तरह से इन दिए गए पांच टॉपिक्स में से हमें किन्हीं तीन को रिप्लाई करना है। पचास शब्दों की शब्द सीमा के अंतर्गत बताते हुए आंसर को कंप्लीट करना है। इन टॉपिक में दिए गए अगर आप डायग्राम ड्रॉ कर सकते हैं तो आप ज़रूर से ड्रॉ करें, इससे आपका आंसर और भी ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से रिप्रेजेंट होगा और अच्छे मार्क्स मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट देखिए सेक्शन बी। सेक्शन बी जो कि शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी कर रहा है। सेक्शन बी में भी हमें जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है, attempt any four questions, write answer each question in about two hundred and twenty five words. तो सेक्शन बी से हमें चार प्रश्नों को रिप्लाई करना है, पर यहाँ पे जो आंसर लिखने की शब्द सीमा है वो है दो सौ पच्चीस शब्दों की। एक क्वेश्चन को अगर आप रिप्लाई करते हैं तो आपको नाइन मार्क्स प्रोवाइड किया जाएगा। तो आइए देख लेते हैं सेक्शन बी में दिए गए इन क्वेश्चंस को। Question number two, what is multiple allelism? Multiple allelism क्या है? Describe the characteristics and example of multiple allelism in brief. Multiple allelism के बारे में बताइए, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स और उदाहरण एग्जाम्पल को डिटेल में आपको बताना है, डिस्क्राइब करना है दो सौ पच्चीस शब्दों के अंतर्गत। Next question number three, what are transposable elements? Transposable elements क्या होते हैं? Give an account of eukaryotic transposable element. Transpose transposable elements को बताते हुए यहाँ पर यूकैरियोटिक ट्रांसपोजेबल एलिमेंट्स क्या होते हैं इनके बारे में भी बताइए दो सौ पच्चीस शब्दों में। नेक्स्ट देखिए question number four, briefly discuss the different mechanism of sex determination. Sex determination mechanism को यहाँ पे डिस्कस करना है within two hundred and twenty five words. Next question number five, write an Explanatory note on various enzymes involved in the process of DNA replication. DNA replication में जो भी एंजाइम हेल्प करते हैं उनका क्या इन्वॉल्वमेंट होता है उसको एक्सप्लेन करना है, उन, उन पर नोट्स लिखना है within 225 word limit. Next देखिए question number 6, define bacterial transformation. Bacterial transformation को बताना है, डिफाइन करना है। Explain the principle and steps of bacterial transformation. इसका जो प्रिंसिपल होता है उसे डिफाइन करना है, साथ ही बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन में कौन-कौन से स्टेप फॉलो किए जाते हैं इसको भी कंप्लीट करना है। 225 शब्दों के अंतर्गत बताते हुए अपने आंसर को यहाँ पे हमें कंप्लीट करना है। जहाँ नेसेसरी लगे आप अपने से डायग्राम ज़रूर से ड्रॉ करें, आपको कहा नहीं गया है बट आपको ज़रूर से ड्रॉ करना चाहिए क्योंकि ये बायोलॉजी से रिलेटेड सब्जेक्ट है जिससे आपको मार्क्स और भी अच्छे तरीके से मिल सके एग्जाम में। आप चाहे तो आंसर कैसे लिखना चाहिए इसके वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड की गई है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही M.Sc Zoology से रिलेटेड अन्य सेमेस्टर की वीडियो भी हमारे चैनल पर अपलोड की गई है, आप उसे भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है number 7, briefly describe the different types and applications of gene therapy. तो यहाँ पे हमें विभिन्न प्रकार के जीन थेरेपी के बारे में बताना है, साथ ही इसके एप्लीकेशंस यानी कि इसका क्या यूज़ होता है इसको भी बताना है आपको 225 शब्दों के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए और लास्ट क्वेश्चन है सेक्शन बी से, describe in brief the structure and morphology of eukaryotic chromosomes. तो यूकैरियोटिक क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर और उसके मॉर्फोलॉजी यानी आकारिकी को बताना है 225 शब्दों के अंतर्गत। तो इस तरह से ये क्वेश्चन थे सेक्शन बी में जो पूछे गए थे। नेक्स्ट और लास्ट सेक्शन है सेक्शन सी जो कि लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी कर रहा है। सेक्शन सी में हमें केवल दो क्वेश्चन को रिप्लाई करना है, पर यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा 475 वर्ड्स के अंतर्गत। एक क्वेश्चन को रिप्लाई करने पे 15 मार्क्स प्रोवाइड किया जा रहा है। तो आइए देख लेते हैं सेक्शन सी में दिए गए इन क्वेश्चंस को। Question number 9, give a detailed account of chromosome mapping. Chromosome mapping के बारे में हमें बताना है 475 शब्दों के अंतर्गत। Next question number 10, describe in detail the principle, methods and application of DNA fingerprinting. DNA fingerprinting के प्रिंसिपल, उसके मेथड्स और इनके यूज एप्लीकेशन के बारे में बताना है विद इन 475 वर्ड्स।
Next question number 11, what is flow cytometry? Flow cytometry क्या होती है? Describe in detail the basic principle. इसका जो बेसिक सिद्धांत होता है उसको डिफाइन करना है, साथ ही इसके एप्लीकेशन फ्लो साइटोमेट्री को, फ्लो साइटोमेट्री के एप्लीकेशंस को भी बताना है। तो इस तरह से तीन क्वेश्चन को ऐड करके एक क्वेश्चन बना है जिससे आपको 475 शब्दों में पूरा करना है। नेक्स्ट देखिए question number 12, discuss in detail different types and characteristics of sex linked inheritance. विभिन्न प्रकार के जो सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस होते हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक को बताना है, साथ ही note on sex linked disorder, sex linked disorders जो बीमारियां होती हैं उसे भी बताना है। 475 शब्दों के अंतर्गत बताते हुए अपने आंसर को कंप्लीट करना है। तो इस तरह से ये M.Sc Zoology का First Semester का फोर्थ पेपर था, जिसका टॉपिक है cytogenetics classical and molecular. आशा है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलेंगे ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के साथ। टिल देन अपना ख्याल रखें और पढ़ाई करते रहें। Thank you for watching this video guys. Please like, share and subscribe this channel.